Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है फर्स्ट ऑफ जून। दोस्तों बात करेंगे दो ऑयल कंपनीज के बारे में। दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं हम IOC और ONGC के बारे में। दोस्तों दोनों ही स्टॉक्स में अगर आप एक पैटर्न को देखेंगे तो दोस्तों आप यहाँ समझ जाएंगे कि क्या ये Stock आउट परफॉर्म करने वाले हैं या दोस्तों यहाँ पर एक गिरावट बनने वाली है। तो दोस्तों अपने आप में यहाँ पर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि दोस्तों यहाँ ये दोनों Stock अब कहाँ जाने वाले हैं, ऊपर या नीचे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अगर आप ONGC की बात करेंगे तो दोस्तों टेक्निकल चार्ट पर चूंकि यहाँ पर एक कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन हमको देखने के लिए मिल रही है दोस्तों, यानी कि यहाँ पर एक कप एंड हैंडल पैटर्न में ब्रेकआउट हो सकता है कल की तारीख में। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो डेटा है वो अपने आप में इतना इंटरेस्टिंग है कि मुझे यहाँ पर वीडियो बनानी पड़ी, क्योंकि दोस्तों सपोर्ट ट्रेंड लाइन जो कि मैंने यहाँ पर ड्रॉ की है, ये दोस्तों इसकी पहली सपोर्ट ट्रेंड लाइन है जो कि अभी इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रही है दोस्तों। वहीं दोस्तों इसके लिए जो सपोर्ट ट्रेंड लाइन मैंने बनाई है वो दोस्तों नीचे की साइड है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों सपोर्ट ट्रेंड लाइन कहाँ है और रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन क्या है वो मैंने आपके सामने रख दी है। अब दोस्तों यहाँ पर जो जो सबसे बड़ा इसके लिए रेजिस्टेंस है दोस्तों वो समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि 119 का है। यानी कि दोस्तों अगर 119 निकलता है तो कप एंड हैंडल पैटर्न के मुताबिक दोस्तों इसमें पहला टारगेट होगा 128 का और दोस्तों दूसरा टारगेट होगा यहाँ पर तकरीबन 141 का। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर टारगेट जो है वो मैंने आपके सामने रख दिए हैं। और चूंकि दोस्तों 65 का जो आरएसआई है दोस्तों वो इसके लिए काफ़ी बड़ा रेजिस्टेंस है, तो दोस्तों कल की तारीख इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। वहीं अगर हम आरएस इंडिकेटर की हेल्प लेते हैं, जिसमें दोस्तों हम ये देखते हैं कि पर्टिकुलर Stock इंडेक्स के कंपैरिजन में दोस्तों किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जीरो के नीचे है। इसका मतलब दोस्तों अभी भी इसके अंदर उतनी तेजी बनी नहीं है जितनी कि हमारी इंडेक्स के अंदर बन चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पर सिचुएशन मैंने आपके सामने रख दी है, लेकिन दोस्तों जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है दोस्तों इसका ऑप्शन चैन का डेटा। अब दोस्तों अगर ऑप्शन चैन मैं आपके सामने इसकी लगाता हूं तो दोस्तों यहाँ पर ये डेटा बहुत देखने लायक हो जाता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो डेटा बन रहा है दोस्तों वहाँ पर आप देखकर चौंक जाएंगे कि किस तरीके की यहाँ पर कॉल राइटिंग है या पुट राइटिंग है। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं मैंने ऑप्शन चैन आपके सामने लगा ली है ONGC की। और दोस्तों यहाँ पर सिचुएशन ये है कि 120 पर दोस्तों इतनी गजब की कॉल राइटिंग है कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऊपर चढ़ना इसके लिए काफ़ी मुश्किल लग रहा है आपको डेटा के मुताबिक। लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पर ये शॉर्ट खुलते हैं तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर कितनी बड़ी तेज़ी आएगी और यहाँ पर एक ऐसी तेज़ी होगी जो आपको समझना होगा कि दोस्तों वो तेज़ी आपको ज़बरदस्त मुनाफा बनाकर दे सकते हैं इंट्राडे में भी। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर एक पोजीशन भी बनाते हैं, बहरहाल दोस्तों 119 के नीचे दोस्तों यहाँ पर बाइंग मत करना जब तक ये 119 के लगभग क्लोज ना हो इसकी वनडे की कैंडल। वहीं दोस्तों इसका जो सपोर्ट आपको देखने के लिए मिलेगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका सपोर्ट काफ़ी नीचे है, जो कि आप यहाँ पर देखेंगे तकरीबन तकरीबन दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा 110 के लगभग। तो दोस्तों सिचुएशन आपके सामने है और आप देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पर किस तरीके की सिचुएशन बनी हुई है। वहीं दोस्तों अगर IOC को अगर हम डिस्कस करते हैं तो दोस्तों IOC में आप यहाँ पर सिचुएशन को देख सकते हैं कि इसके अंदर जो टेक्निकल चार्ट पर जो इंडिकेशन हमको देखने के लिए मिल रहे हैं दोस्तों, वहाँ पर सीधे तौर पर आप देख सकते हैं कि हाँ डेफिनेटली दोस्तों ये भी एक रेजिस्टेंस के पास खड़ा हुआ है और दोस्तों इसका रेजिस्टेंस आपके सामने है। तो दोस्तों क्या यहाँ पर ये इसके ऊपर निकल पाएगा, यानी कि दोस्तों अगर 110 के ऊपर ये स्टे करता है तो दोस्तों डेफिनेटली इसके अंदर भी एक तेजी बनेगी। बहरहाल दोस्तों अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों लौट कर आपको नीचे आता हुआ दिखाई देगा, तब दोस्तों इसमें आप बाइंग कर सकते हैं इस जगह पर। अदरवाइज दोस्तों यहाँ पर मुझे लगता है कि इसके डेटा में भी बिल्कुल सेम चीज़ बन रही है और दोस्तों इंडेक्स के कंपैरिजन में इसने भी आउट परफॉर्म नहीं किया और ऐसी कोई भी इंडिकेशन नहीं है, क्योंकि Stock को अधिकांश लोग पकड़ते हैं दोस्तों जब वो जीरो के ऊपर निकलता है। तो दोस्तों ऐसी सिचुएशन यहाँ पर भी नहीं है। और अगर इसकी भी ऑप्शन चैन को अगर हम देखते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप ऑप्शन चैन को देख सकते हैं इसकी। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसकी भी ऑप्शन चैन लगा लेता हूँ, तो यहाँ आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ IOC की ऑप्शन चैन को हम देखते हैं और यहाँ पर भी दोस्तों आपको वही चीज़ देखने के लिए मिलेगी, यानी कि दोस्तों रेजिस्टेंस जो है वो पूरी तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर 110 के लगभग है। दोस्तों आप खुद ही यहाँ पर कॉल राइटिंग देख सकते हैं, तो ज़बरदस्त कॉल राइटिंग है दोस्तों। यहाँ पर मुझे लगता है कि दोस्तों डेफिनेटली जिन लोगों ने पोजीशन बनाई है मे बी उनके हाथ जल सकते हैं या दोस्तों उनके हाथ अच्छी खासी लॉटरी लग सकती है। बहरहाल दोस्तों यहाँ पर ONGC में मुझे ऐसा लगता है कि दोस्तों ये डेटा सिर्फ देखने का है, कल मुझे लगता है ये यहाँ पर एक गजब की Short Covering आएगी और दोस्तों ज़बरदस्त मुनाफा बनेगा। तो दोस्तों डेफिनेटली आपको ONGC पर ज़रूर आपको दाव खेलना चाहिए इंट्राडे में और पोजीशन बनाने की बिल्कुल सोचना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर 141 के आपको टारगेट देखने के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों इसी के साथ अपनी वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे लूँगा मैं अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसके जो बेल आइकन है दोस्तों तो प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड के साथ ग्रुप शेयर मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू.